नमस्कार। बीए सेकंड सेमेस्टर के 27 वीडियो अपलोड हो चुके हैं, ये अट्ठाईसवां वीडियो है और आपका नेक्स्ट टॉपिक है फ़र्स्ट यूनिट का द बैलेड और बैलेड को आज हम डिस्कस करेंगे। ओरिजिन एंड मीनिंग देखते हैं सबसे पहले। The term ballad comes from the Latin root ballare तो जो शब्द बैलेड है वो लैटिन रूट से आया है ballare which means to dance जिसका मतलब होता है नाचना। ओरिजिनली यानी मौलिक रूप से the ballad was a song ballad एक गीत हुआ करता था एकम्पनीइंग अ डांस एकम्पनी माने साथ होना। अ डांस मीन्स नृत्य के तो नाचने के साथ गीत गाया जाता था, जिसको के बैलेड बोलते थे। इट वॉज़ संग ये गाया जाता था by a strolling singer strolling माने घूमता हुआ। सिंगर uh, गायक और अ बैंड ऑफ़ सिंगर्स या फिर गायकों का एक समूह हुआ करता था to the accompaniment of musical instrument यानी उनके साथ में क्या होता था? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यानी वाद्य यंत्र भी साथ में होते थे। गाते जाते थे, बजाते जाते थे, नाचते जाते थे। In the course of poetic and cultural evolution तो जैसे जैसे पोइटिक यानी कि काव्य का और कल्चरल यानी कि सांस्कृतिक एवोल्यूशन माने विकास हुआ। तो इस विकास के दौरान इन द कोर्स ऑफ़ का मतलब होता है दौरान। तो इस विकास के दौरान it remained no more a song ये अब गीत नहीं रहा। रिमेन माने रहना। तो ये अब कोई गीत न रहा केवल। इट एज्यूम्ड द फॉर्म इसने आकार ले लिया। एज्यूम्ड माने ले लिया द फॉर्म आकार of a simple straight forward narrative एक सिंपल साधारण स्ट्रेट फॉरवर्ड मतलब कि सीधा साधा नैरेटिव मीन्स वर्णात्मक पोइम कविता एंड वॉज़ इंटेंडेड और इसका अब इरादा था टू बी संग गाए जाने का to a rustic audience rustic होते हैं ग्रामीण क्षेत्र के ऑडियंस माने श्रोता। तो ग्रामीण क्षेत्र के श्रोताओं के लिए ये गाया जाता था। हेंस अतः the ballad was a kind of folk literature तो बैलेड एक प्रकार का फॉक लिटरेचर होता है, जो लोक साहित्य होता है, जो कि कहीं लिखा नहीं होता जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होता है। तो वैसा ये साहित्य था meant for the entertainment meant for का मतलब होता है उद्देश्य। किस उद्देश्य से? द एंटरटेनमेंट माने मनोरंजन के उद्देश्य से ऑफ़ विलेजर्स ग्रामीणों के, गाँव के लोगों के। अब fragment on of an epic तो ये जो बैलेड है वो फ्रेगमेंट माने टुकड़ा होता है एपिक महाकाव्य। मैं डिस्कस कर चुकी हूँ एपिक पे एक वीडियो अपलोडेड है पहले ही। तो ऐसा लगता है जब इसको सुना जाता है या पढ़ा जाता है कि ये एक महाकाव्य का एक टुकड़ा हो। The ballad is a fierce and tragic account तो जो बैलेड है वो एक बड़ा फियर्स माने भयानक ट्रेजिक मीन्स दुखद अकाउंट माने वर्णन होता है ऑफ़ द हीरोइक डीड्स यानी बड़े साहस भरे कार्यों का of a local legendary hero local means स्थानीय लीजेंडरी मीन्स पौराणिक हीरो मीन्स नायक का, एक स्थानीय पौराणिक नायक के और अ मेमोरेबल फैमिली फ्यूड या फिर एक मेमोरेबल मीन्स याद रखने लायक फैमिली फ्यूड एक पारिवारिक झगड़ा और अ थ्रिलिंग एडवेंचर थ्रिलिंग माने रोमांचकारी एडवेंचर माने साहसिक कार्य adventure deed of a king या फिर किसी एक राजा का बड़ा रोमांचक और साहसिक कार्य इसमें वर्णन होता है। सिंस क्योंकि it is a short collection a short recitation ये एक छोटा सा रिसाइटेशन मीन्स गाना होता है। तो ये छोटा गाना होता है of an old chivalrous deeds old माने प्राचीन शिवेलरस मीन्स साहस से भरे हुए, वीरता से भरे हुए डीड्स मीन्स कार्यों का ऑफ़ अ हीरो एक नायक के। It looks ये लगता है देखने में लाइक like, जैसे कि the fragment of an epic ये एक महाकाव्य का कोई अंश हो। अ कलेक्टिव वर्क यानी एक सामूहिक रचना। It is suppose ये माना जाता है दैट के a ballad is a spontaneous and joint composition कि जो बैलेड है वो एक स्पॉन्टेनियस माने स्वाभाविक एंड जॉइंट मीन्स मिला जुला कंपोजिशन रचना है of a group of people एक लोगों के एक समूह की। The work of an artist एक कलाकार की रचना वॉज़ कोलेबोरेटेड उसमें शामिल हुए उसमें योगदान दिया गया बाय पब्लिक जनता के द्वारा इन इट्स मेकिंग इसको बनाने में वंस एक समय अ पीस ऑफ़ आर्ट यानी एक कला के नमूने के रूप में बैलेड एग्जिस्टेड ये जो बैलेड थी वो एग्जिस्ट करती थी। Since the ballad was handed down since माने क्योंकि the ballad was handed down यानी बैलेड को प्रदान किया गया, दिया गया from one generation to another एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को बाय वे ऑफ़ मेमोरी यानी याददाश्त के माध्यम से मेमोरी के माध्यम से the possibility यानी संभावनाएँ the possibilities of alteration माने बदलाव की मॉडिफिकेशन माने सुधार की सप्रेशन मीन्स कुछ चीज़ों को हटाए जाने की या दबाए जाने की एंड एडिशन और कुछ चीज़ों को जोड़े जाने की। कुड नॉट बी डिनाइड उनसे इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होती हैं चीज़ें तो उनमें कुछ चीज़ें हटा दी जाती हैं, कुछ चीज़ें जोड़ दी जाती हैं। It was like a flowing stream it was ये थी, यानी कि जो बैलेड थी, एक बहती हुई धारा की तरह थी इन विच जिसमें कि एवरी बैलेडिस्ट हर बैलेडिस्ट ने, यानी बैलेड लिखने वाले ने और आर्टिस्ट या कलाकार ने कंट्रीब्यूटेड योगदान दिया हिज ओन शेयर अपने खुद के हिस्से का। सिंस क्योंकि इट वॉज़ एंडलेसली रिपीटेड ये मतलब लगातार एंडलेसली माने लगातार रिपीटेड माने दोहराई जाती थी।
The opportune additions and alterations opportune माने अवसर के अनुसार होने वाले एडिशंस मीन्स जोड़, उनमें जो चीज़ें जोड़ी गई एंड ऑल्ट्रेशन और बदलाव हैव गिवन it उन्होंने इसको दी है द वैल्यू मीन्स मूल्य ऑफ़ अ कलेक्टिव वर्क एक सामूहिक कार्य का। यानी ये एक, इसी वजह से ये एक सामूहिक कार्य कहा जाता है। फिर है काइंड्स ऑफ़ बैलेड यानी बैलेड के प्रकार। Ballads are primarily of two kinds ballads यानी मौलिक रूप से दो प्रकार की होती हैं authentic ballads and literary ballads यानी कि एक तो ऑथेंटिक यानी ओरिजिनल थी जो कि गाकर सुनाई जाती थी, जो कहीं लिखी हुई नहीं थी, और लिटरेरी बैलेड्स जो कि लिखी गई हैं बैलेड इसमें एक और आप जोड़ सकते हैं मॉक बैलेड यानी जो ओरिजिनल बैलेड्स हैं, उनकी पैरोडी की गई है तो वो मॉक बैलेड जैसे कि मॉक एपिक भी होता है जो अलेक्जेंडर पोप का रेप ऑफ़ the lock है, वो मॉक एपिक है। इसी तरीके से मॉक बैलेड भी लिखे गए हैं। Authentic ballad the authentic ballad is the ballad of growth तो ये जो ऑथेंटिक मीन्स मौलिक या फिर इसको कह सकते हैं आप आप कह सकते हैं जेन्यून कह सकते हैं या वास्तविक कह सकते हैं। तो the authentic ballad is the ballad of growth तो जो ग्रो की, यानी जनरेशन टू जनरेशन जो ट्रांसफ़र हुई, जो कि कहीं लिखी नहीं गई, है ना, केवल गाई गई तो ये वो बैलेड्स हैं जो ऑथेंटिक कहलाती हैं। It has been in existence ये अस्तित्व में रही है फॉर एजेस युगों से। द ऑथरशिप यानी लेखक का नाम of this kind of ballad इस प्रकार की बैलेड का इज़ अननोन अज्ञात है। इट वॉज़ नेवर प्रिंटेड ये कभी प्रिंट नहीं गई, यानी कि ये कभी छपी नहीं कहीं से। इट वॉज़ मेमोराइज्ड इनको याद में रखा जाता था, अपनी स्मृति में रखा जाता था बाय अ पर्सन एक व्यक्ति के द्वारा और अ ग्रुप ऑफ़ पर्सन्स या फिर व्यक्तियों के समूह के द्वारा। एंड पास्ड ऑन और इनको पास किया जाता था, यानी ट्रांसफ़र किया जाता था, दे दिया जाता था from one generation to another एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को इनको हस्तांतरित कर दिया जाता था। दिस टाइप ऑफ़ बैलेड इस प्रकार के बैलेड देयरफॉर इसलिए रोल्ड ऑन यानी चलते गए फॉर सेंचुरीज शताब्दियों तक गैदरिंग यानी प्राप्त करते हुए द लिटरेरी मास साहित्यिक मास आप बोल सकते हैं ज्ञान ऑफ़ सेवरल जनरेशन्स बहुत सारी पीढ़ियों का। द बेस्ट सबसे अच्छे एंड फाइनेस्ट सबसे बढ़िया ऑफ़ द ऑथेंटिक यानी ये जो मौलिक या असली वाले एंड एपिकल बैलेड्स और महाकाव्य वाले बैलेड्स हैं आर वो हैं Chevy Chase and the Nut Brown Maid और नट ब्राउन मेड। आते हैं लिटरेरी बैलेड्स। तो the collection and publication most of the ancient ballads in Percy's Reliques of Ancient Poetry in 1975 gave an impetus to the romantic poets of the 19th century to give it a literary shape. काफ़ी लंबे सेंटेंस हो जाते हैं, कभी-कभी आप लोगों की रिक्वेस्ट आती है कि पूरा सेंटेंस पढ़ के फिर उसका मीनिंग बताइए, तो अब देखिए इसको कैसे पॉसिबल नहीं हो पाता ना बड़े सेंटेंस को ट्रांसलेट करना, तो इसीलिए मैं उसको तोड़कर ही ट्रांसलेट करती हूँ। तो द कलेक्शन यानी कि संग्रह एंड पब्लिकेशन और प्रकाशन of most of the ancient English ballads, most means ज़्यादातर, एंशिएंट माने प्राचीन, इंग्लिश बैलेड्स अंग्रेजी बैलेड्स का, इन पर्सीज पर्सी की relics of ancient English poetry, ये इस नाम से पर्सी ने पब्लिश किया था इनको यानी पुरानी कविताओं को। इन 1975, 1975 में, और ये डेट बिल्कुल गलत है, ये पर्सी की जो रेलिक्स पब्लिश हुई थी 1765 में पब्लिश हुई थी, तो इसमें प्रिंटिंग में गलती हो गई है। सारी बुक्स में ये प्रॉब्लम रहती है कि ये प्रिंटिंग मिस्टेक बहुत करते हैं, आप इसको नोट कर लीजिएगा, ये डेट नहीं है ना, 1765 इसको कर लीजिएगा। गेव एन इम्पीटस यानी जब ये पब्लिश हुई पर्सी की बुक तो उसने एक इम्पीटस माने एक उत्साह दिया to the romantic poets, romantic कवियों को ऑफ द नाइनटीन सेंचुरी, उन्नीसवीं शताब्दी के, to give it a literary shape, to give it इसको देने के लिए अ लिटरेरी शेप एक साहित्यिक आकार। फॉर द फर्स्ट टाइम पहली बार in the history of English poetry, अंग्रेजी साहित्य के इतिहास में, अंग्रेजी काव्य के इतिहास में बैलेड्स वर रिटन डाउन, बैलेड्स को लिखा गया एंड प्रिंटेड और उन्हें प्रकाशित किया गया, छापा गया। अमंग द लिटरेरी बैलेड्स, जो साहित्यिक बैलेड्स हैं उनमें Scott's Eve of Saint John, Scott की ये बैलेड है Eve of Saint John, Coleridge की the Rime of Ancient Mariner, ये बहुत अच्छी बैलेड है और मैं इस पर एक वीडियो अपलोड करूंगी जल्दी ही। And Keats La Belle Dame sans Merci are well known, और कीट्स की जो कविता है ला बेले डैम सांस मर्की, ये आ, बहुत अच्छे से जानी जाती हैं। अब बात करते हैं फॉर्म की। The ballad is not very lengthy, यानी ये जो बैलेड होती है बहुत लंबी नहीं होती, लॉन्ग लेंदी स्टोरी यानी बहुत लंबी कहानी नहीं होती, but it is well rounded off, लेकिन ये अच्छे तरीके से राउंड ऑफ माने पूरी की जाती है।
It is complete ये पूर्ण होती है इन एट सेल्फ अपने आप में डेस्पाइट the fact despite में बावजूद the fact तथ्य के, इस तथ्य के बावजूद दैट के इट्स ओपनिंग इसकी जो शुरुआत होती है is usually abrupt प्रायः एब्रप्ट होती है मीन्स अचानक से हो जाती है। तो ये जो एब्रप्ट बिगनिंग है, इसको आप एक अलग से हेडिंग डाल के लिखिएगा और एग्ज़ाम्पल भी दीजिएगा। और ला बैलेड सांस की वो आपके मैंने पढ़ाई भी है और उसका आप एग्ज़ाम्पल दे सकते हैं कि एब्रप्ट बिगनिंग है उसकी। It is marked by refrain it is marked by refrain मतलब कि इसमें रिफ्रेन होता है। रिफ्रेन क्या होती है? एक लाइन होती है जो कि बार बार रिपीट होती है। The same lines are repeated यानी वही पंक्तियाँ रिपीटेड दोहराई जाती हैं फ्रॉम स्टेंजा टू स्टेंजा यानी एक पद्यांश के बाद दूसरे पद्यांश में, एक के बाद एक स्टेंजा में कुछ पंक्तियाँ दोहराई जाती हैं। The repetition ये जो दोहराना is the source of unity स्रोत होता है यूनिटी ऑफ़ एक्शन जो एक्शन माने जो कहानी है उसकी यूनिटी का, उसकी एकता का स्रोत होता है। फिर है metre it is written in short stanzas इसको लिखा जाता है छोटे छोटे स्टेंजाज में यूजुअली प्रायः ऑफ़ फोर लाइंस चार लाइन के of eight and six syllables जिसमें कि आठ और छह सिलेबल होते हैं। अल्टरनेटिवली यानी पहले एक लाइन में एट सिलेबल्स फिर दूसरी लाइन में सिक्स सिलेबल्स और फिर तीसरी लाइन में फिर एट सिलेबल्स और चौथी लाइन में फिर से six syllables that is to say कहने का मतलब है the first and third lines are four foot iambic तो जो पहली और तीसरी लाइन होती है, उसमें चार फीट आयम्बिक के होते हैं। मैं अभी आपको बताऊँगी प्रोसोडी जब पढ़ाऊँगी तो आयाम क्या होता है और ये फीट क्या होता है, सिलेबल क्या होता है, ये सब चीज़ें मैं बताऊँगी। वैसे अभी के लिए जान लीजिए, पहले भी मैं एक दो बार बता चुकी हूँ कि सिलेबल वो पार्ट है जो हम वर्ड को प्रोनाउंस करते हैं तो जितने भाग में वो बढ़ता है वो सिलेबल कहलाता है। जैसे सिक्स तो ये मोनोसिलेबल है, एक ही सिलेबल है इसमें। सिलेबल ये अपने आप में तीन सिलेबल हैं सिलेबल में खुद तो ये सिलेबल कहलाते हैं। और जो I am होता है इसका जो फ़र्स्ट सिलेबल होता है वो अनस्ट्रेस्ड होता है और सेकंड सिलेबल स्ट्रेस्ड होता है। और ये आ, मैं सारी चीज़ें बाद में बताऊँगी आपको इसके ये पहले कंप्लीट हो जाए फिर प्रोसोडी जब पढ़ाऊँगी तब ये चीज़ें बताऊँगी क्लियर करूँगी। And the second and fourth three foot iambic तो और जो दूसरी और चौथी लाइन होती है उसमें तीन फीट होते हैं I am के।
हाउएवर किंतु there are variations यानी कुछ विविधताएँ होती हैं इन द लिटरेरी बैलेड्स जो साहित्यिक बैलेड्स हैं उनमें। फिर बात करते हैं स्टाइल की। It being the round and unvarnished tale तो ये जो कहानी होती है राउंड मतलब अपने आप में पूर्ण होती है अनवार्निश्ड यानी जिसमें कोई सजावट नहीं होती, बनावट बनावट नहीं होती, ऐसी कहानी होती है is written वो लिखी जाती है इन द सिंपल साधारण एंड डायरेक्ट स्टाइल और सीधे साधे शैली में। रिमोटनेस रिमोटनेस होती है दूरस्थता, यानी ये जो कहानियाँ होती हैं बहुत दूर की पुरानी प्राचीन कहानियाँ होती हैं तो वो रिमोटनेस कहलाती है। द फॉर्म बीइंग हिस्टोरिकल, इसकी जो आकार होता है वो ऐतिहासिक होता है। It becomes ये हो जाती है रोमांटिक मीन्स कल्पना से भरी हुई, एंड एक्वायर्स और प्राप्त कर लेती है the Prestige सम्मान ऑफ द रिमोट यानी प्राचीन काल का विद अ सुपरनेचुरल ह्यू। एक सुपरनेचुरल मीन्स अलौकिक ह्यू माने रंग, अलौकिक रंग इसमें एक भरा होता है। फिर है पर्पस, उद्देश्य। It is social in purpose, इसका जो उद्देश्य होता है वो सामाजिक होता है एंड इज एसोसिएटेड और ये जुड़ी होती है विद रिचुअल यानी परंपराओं से और फीस्टिंग या दावतों से। The rime of ancient mariner, तो ये जो कविता है राइम ऑफ एंशिएंट मैरिनर, इसको मैं अपलोड करूंगी, अभी की नहीं है, uh, बहुत दिनों से सोच रही हूँ लेकिन कर नहीं पा रही। तो ये जो कविता है ऑफ कॉलरिज, कॉलरिज की, वॉज संग, ये गाई गई थी टू द वेडिंग गेस्ट, एक शादी में आए हुए गेस्ट के लिए ऑन द ऑस्पिशियस ओकेजन। एक ऑस्पिशियस होता है शकुन से भरा हुआ, अच्छे शकुन वाला, ओकेजन मीन्स अवसर ऑफ अ वेडिंग फीस्ट, एक शादी की दावत का। एग्जाम्पल्स, उदाहरण देखते हैं। ऑथेंटिक बैलेड के उदाहरण हैं चीवी चेज और द नट ब्राउन मेड। और लिटरेरी बैलेड्स के एग्जाम्पल हैं स्कॉट की Eve of Saint John, Coleridge की the rime of ancient mariner और कीट्स की द ला बेले डेम सांज मर्की। तो ये ला बेले डेम सांज मर्की ये तो मैंने पढ़ाई है, वीडियो अपलोडेड है इसका, और ये भी मैं जल्दी पढ़ाऊंगी राइम ऑफ एंशिएंट मैरिनर। ये थोड़ा सा दूसरी बुक में से भी मैं आपको करा दे रही हूँ क्योंकि इसमें कुछ मटेरियल ऐसा है जो कि पिछली वाली बुक में नहीं था, तो आपको कुछ और जानकारियाँ मिलेंगी इसमें। क्योंकि जब डिस्क्रिप्टिव आंसर आपको लिखना होता है तो बहुत सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए बैलेड के बारे में, और वैसे भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए भी आपको थोड़ी सी डेप्थ में जानकारी होनी चाहिए, कंपटीशंस के लिए भी डेप्थ में जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको कुछ और पॉइंट्स मिलेंगे। इंट्रोडक्शन में तो देखिए, the ballad is a short story of love and और एडवेंचर इन वर्स। तो जो बैलेड है वो एक छोटी कहानी होती है प्यार की <clears throat> या साहसिक कार्यों की, इन वर्स फॉर्म में यानी पद्य में। It is one of the most ancient forms of poetry. ये जो पोइट्री की, काव्य के जो फॉर्म्स हैं, रूप हैं, उनमें एक सबसे ज़्यादा प्राचीन फॉर्म है। It's subjects इसके विषय आर होते हैं डीड्स यानी कार्य रादर देन थॉट्स बजाय विचारों के। The deeds of memorable feuds जो कार्य होते हैं मेमोरेबल मीन्स याद रखने लायक फ्यूड्स माने झगड़े या लड़ाइयाँ थ्रिलिंग मीन्स रोमांचकारी एडवेंचर्स साहसिक कार्य लव प्यार एंड वॉर युद्ध। The atmosphere is deepened जो वातावरण है वो गहरा हो जाता है, गंभीर हो जाता है विद अ सुपर नेचुरल टच इसमें जो अलौकिक टच होता है, रंग होता है, उसकी वजह से। अच्छा ओरिजिन के बारे में हमने पिछली बुक में से जो पढ़ाया था उसमें भी बात की थी, इसमें भी देखिए थोड़ा सा और दिया हुआ है। लाइक the epic epic की तरह the ballad belongs to folk literature तो जो बैलेड है वो भी लोक साहित्य का अंग है। It is of native growth ये मतलब कि देशी उपज है। ओरिजिनली मौलिक रूप से it was a sort of rural entertainment ये एक प्रकार का देहाती मनोरंजन था प्रोवाइडेड बाय जिसको कि उपलब्ध कराया जाता था company of singers and dancers यानी गायकों और नर्तकों की एक समूह के द्वारा wandering from village to village जो कि एक गाँव से दूसरे गाँव घूमते रहते थे टू अर्न their living अपनी जीविका कमाने के लिए बाय एंटरटेनिंग विलेजर्स ग्रामीणों का मनोरंजन करके। आपने अगर थोड़े से गाँव से संबंध रखते हैं तो आपने भाट चारण इनके बारे में सुना होगा। हमारे गाँव में भाट आया करते थे, वो खूब गीत गाते थे, ढोल बजाते थे, नाचते थे। भाट और भाटनी उनकी पत्नियाँ होती थी, उनको हम भाटनी बोलते थे। छोटे छोटे थे हम तो गाँव में आते थे ये लोग। तो ऐसे ही हर जगह होते हैं, यूरोप में भी ऐसे ही नर्तक और गायक होते थे, गाँव से गाँव घूमते थे और वो बैलेड्स गाते फिरते थे, उन पर नाचते फिरते थे। They use to perform their art वो अपनी कला का प्रदर्शन करते थे ऑन फार्म्स खेतों में एंड फील्ड्स फील्ड्स भी खेत होते हैं वेयर एवर जहाँ कहीं भी दे एक्सपेक्टेड अ गैदरिंग उनको उम्मीद होती थी कि लोगों की भीड़ मिलेगी। Scott's Lay of the Last Minstrel इसका ज़िक्र पहले भी आ चुका है इंडिकेट्स ये वाली जो बैलेड है, ये दिखाती है that the singers were invited कि जो गायक थे उनको आमंत्रित किया जाता था टू कैसल हॉल किले के हॉल में। इन अर्ली टाइम्स प्रारंभिक दिनों में the song was accompanied with dance also यानी ये जो गीत है इसके साथ नृत्य भी होता था। Ballad in itself ballad अपने आप में gives the sense of dancing song यानी एक नृत्य गीत का आभास देती है। When no printing was introduce जब कोई प्रिंटिंग uh, इंट्रोड्यूस नहीं हुई थी, यानी जब तक किताबें छपना शुरू नहीं हुई थी ancient ballads were handed down तो जो प्राचीन बैलेड्स थी उनको हस्तांतरित किया गया था टू सक्सीडिंग जनरेशन्स यानी आने वाली पीढ़ियों को बाय ओरल ट्रेडिशन यानी ओरली मौखिक रूप से। Naturally they pass through many alterations और स्वाभाविक रूप से ये बहुत सारे बदलावों से होकर गुजरी। Also Bishop Percy's Reliques of Ancient English Poetry ये पहले भी ज़िक्र आ चुका है और इसमें डेट देखिए सही दी है इस किताब में। पब्लिश्ड इन 1765 ये मैंने आपको तब बताई थी डेट उस किताब में गलत दे रखी थी तो ये सही डेट है। Contains most of the ancient ballads तो इस किताब में जो कि सत्रह सौ पैंसठ में पब्लिश हुई। अच्छा ये चीज़ें आपको याद रखनी है क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपसे पूछी जा सकती हैं। और ये तो बहुत इंपॉर्टेंट बुक है पर्सी का Reliques of Ancient English Poetry तो ज़रूर याद रखिएगा आप। इसमें ज़्यादातर प्राचीन बैलेड्स संग्रहित हैं, कलेक्टेड हैं। फिर डिस्टिंग्विशिंग features ये आप पहले पढ़ चुके हैं, चलिए इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है तो ये देख लेते हैं। The distinguishing features यानी जो खासियतें हैं ऑफ the ballad, ballad की, may be summarised in the following points. तो इन निम्नलिखित बिंदुओं में उनको समराइज किया जा सकता है, उनको संक्षेप में वर्णन किया जा सकता है। सबसे पहले है बैलेड मेजर, तो ये पहले भी हम बता चुके हैं। Ballad usually contains a number of quatrains of four lines each, तो चार चार लाइन के क्वाट्रेन्स होते हैं। The first line rhymes with the third and the second with the fourth, ये बात हम पहले कह चुके हैं। In some ballads the rhyme condition of only the second and the fourth line is followed. तो कुछ बैलेड्स में ऐसा होता है कि केवल सेकंड और फोर्थ लाइन ही राइम करती है, यानी कि uh, uh, जो पहली और तीसरी लाइन वो आपस में राइम नहीं करती, कुछ बैलेड्स ऐसी भी होती हैं। The first and the third lines are four foot iambic. तो ये बात पहले भी हो चुकी है कि जो पहली लाइन और तीसरी लाइन इनमें चार फीट होते हैं आयम्ब के। आ, ये अभी बाद में बताऊंगी, मैं कह चुकी हूँ आपसे। A short syllable followed by a long, तो ये मैंने आपको बताया था, मैंने जब बताया था आपको तो ये शॉर्ट सिलेबल को मैंने अनस्ट्रेस्ड बोला था और लॉन्ग सिलेबल को मैंने स्ट्रेस्ड बोला था। तो जो शॉर्ट सिलेबल है उसको अनस्ट्रेस्ड और लॉन्ग को स्ट्रेस्ड भी बोला जाता है, तो किसी भी तरीके से आप लिख सकते हैं। And the second and the fourth three feet, three foot iambic, जो, uh, जो कि दूसरी लाइन होती है और चौथी लाइन होती है वो थ्री फीट आयम्बिक होती हैं। The Wife of Usher's Well is an ancient ballad, तो ये जो एक प्राचीन बैलेड है the Wife of Usher's Well. The above mentioned ballad measures, measure may be exemplified. तो ये जो the Wife of Usher's Well ballad है इसका मेजर यहाँ पर दिया गया है, एग्जाम्पल दिया गया है। सॉरी, uh, मैं नीचे करती हूँ इसको, चल। तो ये एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ से चार लाइनें ली गई हैं आपको समझाने के लिए इसको बताया गया है। There lived a wife at Usher's Well, a wealthy wife was she, she had three stout and stalwart sons.
And sent them over the sea तो uh, ये देखिए, ये दो दो सिलेबल हैं, है ना? पहल, पहला सिलेबल अनस्ट्रेस्ड है, दूसरा सिलेबल स्ट्रेस्ड है। There lived तो देयर ये अनस्ट्रेस्ड है लिव्ड ये स्ट्रेस्ड है। अ अनस्ट्रेस्ड है वाइफ ये स्ट्रेस्ड है। तो इनको शॉर्ट और लॉन्ग भी कहा जाता है। देयर ये शॉर्ट है लिफ्ट ये लॉन्ग है अ शॉर्ट है वाइफ लॉन्ग है। तो ये इस तरीके से एयाम कहा जाता है इसको। तो यहाँ देखिए कि इसमें चार फीट हैं, है ना? ये एक ये हो गया, पहला there lived फिर अ वाइफ एट अ फिर शर्ट्स वेल ये इस तरीके से चार फीट हो गए ये। यानी ये जो पेयर होता है दो सिलेबल्स का, इसको फीट फुट बोला जाता है ना? तो चार फुट का प्लूरल फीट होता है तो ये चार फीट हो गए। अब इसमें अ वेल और दी वाइफ वॉज़ she तो ये तीन फीट हो गए, ठीक है? तीन पेयर है ना इसमें तो ये तीन फीट हो गए, इसमें चार पेयर हैं तो ये चार फीट हो गए, ठीक है? तो ये फिर है जो अगला फीचर है अच्छा ये अगर आप लिख देंगे तो आप ज़्यादा इंप्रेशन जाएगा जब डिस्क्रिप्टिव आंसर आपको लिखना होगा और ये सब आप आ, लिख देंगे अपने आंसर में तो एग्जामिनर पर अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा इसलिए। अच्छा ये जो इन्होंने फोर फीट और थ्री इंच लिख दिया ये इंच नहीं आएगा गलत छप गया है इस किताब में। आ, ये फोर फीट ये थ्री फीट ये फोर फीट और ये थ्री फीट फीट ही लिखना है इंच नहीं लिखना। हम अपनी हाइट नापते हैं ना कि लड़की कितने फीट कितने इंच की है तो उसने फीट और इंच लिख दिया गलती से यहाँ पे फीट ही आएगा इंच नहीं आएगा। चलिए आगे देखते हैं। कभी कभी बड़ी हास्यास्पद गलतियाँ करते हैं ये बुक पब्लिशर भी। मैं इन लोगों को भेजूँगी अगली बार ऐसी ना करें गलतियाँ। एब्रप्ट बिगनिंग तो ये तो पहले बात हो चुकी है और मैंने आपसे कहा था कि इसे अलग से हेडिंग बना लीजिएगा तो यहाँ पर ये अलग से हेडिंग बना भी दिया है इस किताब में। अचानक से शुरुआत होती है इसकी विदाउट एनी प्रॉपर इंट्रोडक्शन बिना किसी उचित परिचय के the tale begins कहानी शुरू हो जाती है एब्रप्टली अचानक से। समटाइम्स कभी कभी it begins ये शुरू होती है विद क्वेश्चन एंड आंसर सवाल जवाब से which makes the situation clear जो कि सिचुएशन को, स्थिति को स्पष्ट कर देता है सवाल जवाब। As in Keats La Belle Dame sans Merci जो कीट्स की कविता है, मैंने अपलोड की हुई है, आप लोगों ने पढ़ी ही ली होगी, आपके सिलेबस में है ही। तो इसमें क्या है, शुरुआत कहाँ से होती है, एक सवाल पूछता है कभी ओ what can ail thee अभी नीचे आ रहा है। The first three stanza form the question तो जो पहले तीन स्टेंजा हैं, उनमें सवाल हैं which is answered in the rest of the poem जिसका के जवाब दिया जाता है the rest of the poem बाकी की कविता में। तो शुरुआत ही यहाँ से होती है O what can ail thee knight at arms यानी नाइट एट आर्म्स मीन्स शस्त्रों से सुसज्जित सरदार what can ail दी तुम्हें क्या परेशानी हो सकती है, तुम क्यों इतने दुखी हो? अलोन एंड पेली लॉइटरिंग अकेले और पीले पड़े हुए यहाँ पर घूम रहे हो, क्या बात है, क्यों परेशान हो? तो ये सवाल है जहाँ से बैलेड ये शुरू होती है। तो एब्रप्ट बिगिनिंग है इसकी, अचानक से शुरुआत हो गई। अब नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव ट्रीटमेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव देखिए सब्जेक्टिव वो होती हैं चीज़ें जिनमें व्यक्ति अपने बारे में बताता है। ऑब्जेक्टिव वो होती हैं जिनमें दूसरों के बारे में बताया जाता है। तो जो बैलेड है, उसमें कभी अपने बारे में ना बता के दूसरों के बारे में बताया जाता है, यानी ऑब्जेक्टिव ट्रीटमेंट होता है, दूसरों के बारे में बताया जाता है। The ballad is impersonal तो जो बैलेड होती है वो इम्पर्सनल नहीं है, पर्सनल व्यक्तिगत होता है अपने बारे में, इम्पर्सनल गैर व्यक्तिगत होता है। इन ट्रीटमेंट यानी अपने ट्रीटमेंट में, यानी अपने वर्णन में it has nothing to show of the poet's personality इसमें पोइट की जो पर्सनैलिटी है, व्यक्तित्व है, उसमें से कुछ भी नहीं दिखाया जाता। कीट्स ला Ballad and Sans Marquis जो कीट्स की ये बैलेड है ordinarily taken to be a subjective poem ordinarily साधारणतः टेकन टू बी इसको माना जाता है अ सब्जेक्टिव पोइम एक व्यक्तिगत कविता। Has no touch of subjectivity लेकिन इसमें बिल्कुल भी टच नहीं है, बिल्कुल भी रंग नहीं है सब्जेक्टिविटी का, यानी व्यक्तिगत होने का, व्यक्तिगत चीज़ों का इन ट्रीटमेंट इसके वर्णन में। It is a scholar's exercise ये तो किसी विद्वान की एक्सरसाइज है, अभ्यास है मतलब ज़बरदस्ती है टू डिस्कवर एन एसोसिएशन कि वो डिस्कवर मीनिंग खोज लेते हैं एन एसोसिएशन माने समानता, कि जो नाइट है उसको वो कीट्स कह देते हैं। जो लोग क्रिटिक्स हैं वो कहते हैं कि जो इसमें नाइट है, जो परेशान घूम रहा है, वो कीट्स खुद है। Between Keats beloved Fanny Brown तो एक समानता खोज लेते हैं। कीट्स की जो बिलवेड थी फैनी ब्राउन कीट्स की प्रेमिका थी जो उसे छोड़कर चली गई थी and the lady of this poem और इस कविता की जो लेडी है उसमें समानता खोज लेते हैं। क्रिटिक्स कहते हैं कि ये जो बात हो रही है वो फैनी ब्राउन की हो रही है। इसके बाद है next point repeating the lines repeating of lines ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं हम इसको कि इसमें कुछ लाइंस की रिपीटेशन होती है। The ballad being a form of public entertainment तो बैलेड एक फॉर्म है, एक रूप है जनता के मनोरंजन का मेक्स अ यूनिक अपील ये मतलब बहुत अच्छी अद्वितीय यूनिक मीन्स अद्वितीय होती है अपील करता है मीन्स पसंद आता है लोगों को when some lines are repeated जब उसकी कुछ पंक्तियाँ दोहराई जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए in Keats La Ballade sans Marquis ये पहले भी एग्जाम्पल आई चुका है।
उसमें ये लाइंस रिपीट होती हैं O what can ail thee knight at arms. It is repeated as the first line of the second stanza. The last three lines of the first stanza are repeated as the last three lines of the last stanza. तो ये आपने पूरी पोएम पढ़ी है मेरे साथ, तो आपको मालूम ही है। मेनली जो मैंने इस बुक में से करवाया आपको वो ये वाले पॉइंट के लिए, kinds of ballad. There are three kinds of ballad. तो जो पिछली वाली किताब में से मैंने आपको पढ़ाया था उसमें दो ही काइंड्स दे रखे थे, मॉक बैलेड उसमें नहीं दिया हुआ था। ऑथेंटिक बैलेड और लिटरेरी बैलेड ये तो अभी मैं बता ही चुकी आपको। मॉक बैलेड और देखते हैं तो ऑथेंटिक बैलेड के बारे में इन्होंने क्या कहा है, these are ancient ballads of unknown authorship, यानी ये प्राचीन बैलेड्स हैं जिनकी की ऑथरशिप यानी किसने लिखा, लेखक उसके अननोन हैं यानी अज्ञात हैं। They have grown unnaturally among people, तो ये अननेचुरली नहीं नेचुरली आना चाहिए। They have grown, वो मतलब आगे बढ़ी हैं, उन्होंने विकास किया है नेचुरल रूप से अमंग पीपल, लोगों के बीच। It is their popular appeal that they were preserved in the people's memory. तो ये उनकी पॉपुलर मीन्स लोकप्रिय अपील थी, यानी उनमें कुछ ऐसे भाव थे जो लोगों को पसंद आते थे, that they were preserved कि उनको सुरक्षित रखा गया इन पीपल्स मेमोरी, लोगों की स्मृति में। When the, जब printing had not been invented, printed printing का यानी छपाई की मशीन का आविष्कार नहीं हुआ था। Some of the best known authentic ballads, कुछ जो सबसे ज़्यादा जानी मानी ऑथेंटिक बैलेड्स हैं वो हैं Chevy Chase, the wife of Usher's Well and Sir Patrick Spens. इनमें क्या है, इनके नाम ज़रूर याद कर लीजिएगा। और आपसे ये पूछा जा सकता है कि चार बैलेड्स का मान लीजिए नाम दे दिया और पूछा जाए कि इनमें से कौन सी ऑथेंटिक बैलेड है। फिर है literary ballad, the ballad of art और literary ballad are well constructed poems, यानी ये बैलेड ऑफ आर्ट भी इसको कहा जाता है लिटरेरी बैलेड को, और लिटरेरी बैलेड भी कहा जाता है। ये वेल कंस्ट्रक्टेड मीन्स अच्छी तरीके से बनाई गई, लिखी गई पोएम्स, कविताएं हैं। इन इमिटेशन मीन्स नकल करते हुए, अनुकरण करते हुए of the ballad structure and spirit, ballad के स्ट्रक्चर का और उसकी स्पिरिट मीन्स उसकी भावनाओं का। इन लिटरेरी वैल्यूज यानी साहित्यिक मूल्यों के मामले में they are much higher, वो बहुत ऊपर हैं देन द ऑथेंटिक बैलेड्स, जो कि मौलिक बैलेड्स हैं उनसे। Some of the best known literary ballads are, कुछ जो सबसे ज़्यादा जानी मानी साहित्यिक बैलेड्स हैं वो हैं स्कॉट्स स्कॉट की ईव ऑफ सेंट जॉन और Scott Coleridge's Rime of Ancient Mariner और कीट्स ला बैलेड एंड सांजमर की। इन सभी की बात पहले भी हो चुकी है। मॉक बैलेड की बात पिछले बुक में नहीं हुई थी, तो इसमें देखिए It is a comic imitation of literary ballad ये जो है एक कॉमिक माने हास्यास्पद, हास्य से भरी हुई इमिटेशन है, अनुकरण है ऑफ़ लिटरेरी बैलेड साहित्यिक बैलेड का लाइक मॉक एपिक जैसे कि मॉक एपिक होता है। तो मैंने आपको बताया था रेप ऑफ़ the lock जैसे मॉक एपिक है, वैसे ही जो बैलेड हैं वो भी कॉमिक होती हैं मॉक एपिक मॉक बैलेड भी होती हैं। It is thus a sort of parody तो ये दस माने इस प्रकार या सॉर्ट ऑफ़ पैरोडी एक प्रकार की पैरोडी है। फॉर एग्ज़ाम्पल उदाहरण के लिए विलियम मैगिन्स विलियम मैगिन की the rime of the ancient Wagner तो ये the rime of ancient Wagner ये राइम ऑफ़ एंशियंट मैरिनर का पैरोडी है। Is a parody of Coleridge's literary ballad When rout and roar we reached the shore and never a soul did sink, but in the river gone for ever swim our meat and drink. यानी जब उसमें समुद्र में दहाड़ते हुए शोर के बीच हम we reach the शोर हम किनारे पर पहुँचे, कोई भी एक भी आत्मा नहीं डूबी never a soul did sink कोई इंसान नहीं डूबा बट इन द रिवर लेकिन नदी में गॉन फॉर एवर हमेशा के लिए चले गए swim our meat and drink हमारा मांस और हमारी ड्रिंक यानी हमारी शराब, हमारा मांस सब उसमें बह गया, यानी इंसान तो नहीं बहे और हमारा मांस बह गया। खाना पीना बह गया तो ये पैरोडी है। Cowper's John Gilpin too is a famous mock ballad. तो ये कूपर की जॉन जिल्पिन, इसका भी नाम आप याद कर लीजिएगा, too is a famous mock ballad, ये भी एक प्रसिद्ध मॉक बैलेड है। तो बैलेड पर आज इतना ही। अगली जो वीडियो होगी वो लिरिक पर बेस्ड होगी और आप चीज़ों को अच्छे से नोट करते जाइएगा, समय आपके पास नहीं है। पिछले वाले में देखा आपने फ़र्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम में पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का तो बहुत टफ आया था पेपर, आपका खुशनसीबी है आपकी कि आपका अच्छा आया था आगरा यूनिवर्सिटी वालों का। तो इस बार थोड़ी और मेहनत आपको करनी पड़ेगी, टाइम नहीं है। मैं वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ, धन्यवाद।